परिचय जो कह रही हो वो मैं समझ नहीं पा रही हूँ ये प्रिष्ठिय क्षेत्रफल और आयतन क्या होते हैं? प्रिष्ठिय क्षेत्रफल ठीक वही होता है जैसा की सुनने में लग रहा है किसी त्री आयामी वस्तु के सभी बाह्य प्रिष्ठों का क्षेत्रफल और आयतन किसी त्री आयामी वस्त के भीतर के स्थान को कहते हैं आओ इस विशय में मैं तुम्हें विस्तार से बताती हूँ इस पार्ट में तुम इन दोनों परिकलपनाओं के संबंद में और अधिक जानोगे साथ ही ये भी जानोगे कि ठोसों के संयोजन के प्रिष्टियक शित्रफल और आयतन की गणना कैसे करते हैं उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे किनी दो आधार भूत ठोसों जैसे घनाब, शंकू, बेलन, गोला वा अर्थ गोला के संयोजन से बनी वस्तु का प्रिष्टियक शित्रफल निकालना किनी दो आधार भूत ठोसों के संयोजन से बनी वस्तु का आयतन निकालना किसी सम वित्ताकार शंकु के छिन्नक को परिभाशित करना, किसी शंकु के छिन्नक का आयतन ग्याद करना, किसी शंकु के छिन्नक का वक्र प्रिष्टियक शित्रफल ग्याद करना, ठोसों का संयोजन चात्रों, इन ठोसों को देखिए, ये ठोस दो या अधिक ठोसों से बने हैं यहां हम स्पष्ट देख सकते हैं कि सरकस का तंबू, शंकू वा बेलन का संयोजन होता है लट्टू, अर्थगोले वा शंकू का संयोजन होता है और परक्नली, अर्थगोले वा बेलन का संयोजन होती है इसी प्रकार अपने दैनिक जीवन में हम ऐसी अनिक वस्तूएं देखते हैं जैसे खिलाओने, वाहन, पाद्र, औजार, इत्यादी जो दो या अधिक ठोसों का संयोजन होती है आईए उनके प्रिष्टियक शित्रफल एवं आयतन ग्याद करना सीखते हैं ठोसों के संयोजन का प्रिष्टियक शित्रफल ठोसों के संयोजन से बने ठोस का प्रिष्टियक शित्रफल ग्याद करने के लिए हम उसे छोटे-छोटे ठोसों में विभाजित कर देते हैं और फिर प्रतेक ठोस का वक्र प्रिस्टियक शित्रफल ग्याद करते हैं। फिर उन सब वक्र प्रिस्टियक शित्रफलों को जोड़ कर संपून ठोस का प्रिस्टियक शित्रफल ग्याद कर लेते हैं। उधारनार्थ इस खिलाउने को देखो या खिलाउना एक शंकू और एक अर्थ गोले का सही उजन है। तथा अर्थ गोले के वक्र प्रिस्टिय क्षित्रफल के योग के बराबर होगा। ठोसों के संयोजन से बने ठोस का प्रिस्टिय क्षित्रफल क्यात करने के लिए आईए कुछ उधारनों को हल करते हैं। एक ठोस खिलाउना एक सम ब्रित्तकार शंकू द्वारा आच्छादित अर्थ गोले के रूप में है। यदि शंकू की उचाई 4 cm एवं आधार का व्यास 6 cm है तो खिलाउने का प्रिस्टिय क्षित्रफल ग्यात कीजिए। आईए इसे हल करते हैं। हमें शंकू की उचाई दी गई है जो की 4 cm है और आधार का व्यास 6 cm है। जो की आधार का व्यास 6 cm है अता शंकू की त्रिच्या आर आधार के व्यास की आधी अर्थात 3 cm होगी। अर्थ गोले की त्रिच्या भी 3 cm है। अब खिलाउने का प्रिस्टिय क्षित्रफल ग्यात करने के लिए हमें शंकू का वक्र प्रिस्टिय क्षित्रफल तथा अर्थ गोले का वक्र प्रिस्टिय क्षित्रफल ग्यात करना होगा। शंकू का वक्र प्रिष्टियक शित्रफल पाई आर एल होता है, अताहा अब हमें एल त्रियक उचाई का मान ग्याद करना है। हम जानते हैं कि त्रियक उचाई एल बराबर वर्ग मूल ह वर्ग जमा आर वर्ग के होता है। अताह इसकी गणना करने पर हमें 5 सेंटिमीटर प्राप्थ होगा। अब पाई आर एवं एल का मान रखने पर हमें 3.14 गुणा 3.5 प्राप्थ होता है। जो कि 47.1 वर्ग सेंटिमीटर के बराबर है। आईए अब अर्द गोले का वक्र प्रिस्टी एक्षित्रफल ग्याद करते हैं जो की 2 पाई आर का वर्ग अता हमें प्राप्त होता है 2 गोड़ा 3.14 गोड़ा 3 गोड़ा 3 बराबर 56.52 वर्ग सेंटिमीटर अता खिलोने का कुल प्रिस्टी एक्षित्रफल बराबर शंको का वक्र प्रिस्टी एक्षित्रफल जमा अर्थ कोले का वक्र प्रिस्टी एक्षित्रफल बराबर 47.1 जमा 56.52 बराबर 103.62 वर्ग सेंटिमीटर इस आकरिती को देखे, ये सजावट के लिए प्रेयोग होने वाला ब्लॉक दो ठोसों से निर्मित है, एक खन एवं एक अर्थगोला, ब्लॉक का आधार 5 सेंटिमीटर कोरवाला एक खन है, और उसके उपर लगे हुए अर्थगोले का व्यास 4.2 सेंटिमीटर है, ब्लॉक का संपून प्रिष्टियक शेत्रफल ग्याद कीजिए, हल, घन का संपून प्रिष्टियक शेत्रफल बराबर 6 गुणा भुजा का वर्ग, बराबर 6 गुणा 5 गुणा 5 वर्ग सेंटिमीटर, बराबर 150 वर्ग सेंटिमीटर, हम देख सकते हैं कि प्रिष्टिय क्षित्रफल में घन का वह भाग सम्मलित नहीं किया गया है जिस पर अर्ध गोला अथ्यारोपित है अताहा घन का संपून क्षित्रफल बराबर घन का संपून प्रिष्ठिय क्षित्रफल घटा अर्थ गोले के आधार का क्षित्रफल जमा अर्थ गोले का वक्र प्रिष्ठिय क्षित्रफल सभी के मानू को रख कर और उनकी करणा करने पर हमें 163.86 वर्ग सेंटिमीटर प्राप्थ होता है ठोसों के संयोजन का आयतन जब हम ठोसों के संयोजन पर द्रिश्टि पात करते हैं तो चमता ग्याद करने की समस्या उत्पन होती है ऐसे किसी ठोस का आयतन ग्याद करने के लिए हम उसे छोटे छोटे ठोसों में तोड़ लेते हैं और फिर प्रतेक ठोस का आयतन ग्याद करते हैं फिर प्राप्त आयतनों का योग करके संपून ठोस का आयतन ग्याद कर लेते हैं. इस आइस्क्रीम कोन को देखिए या एक शंकू एवं एक अर्थगोले का सेयोजन है इसका आयतन ग्याद करने के लिए हम शंकू एवं अर्थगोले के आयतन ग्याद करेंगे और फिर उन आयतनों का योग कर देंगे या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि किसी आईस्क्रीम कौन का आयतन शंकू वा अर्ध गोले के आयतनों के योग के बराबर होता है इस संबंध में और अधिक समझने के लिए आईए एक उधारण हल करते हैं उधारण एक लौ स्तंब लंब वृत्ताकार बेलन वा लंब वृत्ताकार शंकू का सह्योजन है बेलन वा शंकू दोनों ही के आधार की त्रिच्या आठ सेंटीमीटर है बेलना कार भाग दो सो चालीस सेंटीमीटर उचा है तथा शंक्वा कार भाग चतीस सेंटीमीटर उचा है स्तंब का भार ग्याद कीजिए यदि एक घन सेंटिमीटर लोहे का भार 3.9 ग्राम हो हल, मालिच ये R बराबर बेलन की त्रिच्या, शंकू की त्रिच्या H बराबर बेलन की उचाई H1 बराबर शंकू की उचाई हम जानते हैं कि स्तंब का संपूर आएतन बेलन वा शंकू के आएतनों के योग के बराबर होता है अतहा संपून आयतन बराबर πाई आर का वर्ग H जमा 1 बटे 3 पाई आर का वर्ग H1 बराबर πाई आर का वर्ग गुणा H जमा 1 बटे 3 H1 इसे हल करने से हमें संपून आयतन प्राप्त हो जाता है जो की 50,688 घं सेंटेमीटर है अब इस्तंब का कुल भार बराबर ठोस का आयतन गुणे भार प्रती घन सेंटिमीटर ये है एक नौ साथ छै आठ तीन दशमलव दो ग्राम अथवा एक सो सत्तानवे दशमलव छै आठ तीन दो किलो ग्राम होगा. किसी ठोस का एक आकार से दूसरे आकार में रूपांतरण। भाकों का सैयुक्त आयतन वास्तविक तरबूस के आयतन के ठीक बराबर होता है। जब हम किसी दिये गए आकार के ठोस को किसी अन्य आकार में रूपांतरित करते हैं, प्रिस्टियक शेत्रफल, साधरन्तया परिवर्तित हो जाता है। यद्यपी आयतन वही बना रहता है। इसी प्रकार ब्रेट को भांकों में काटे जाने के मामले में हम किसी ठोस आकार को किसी अन्य ठोस आकार में रुपां तरित करते हैं। सभी भांकों का कुलायतन वास्तविक वस्तु के आयतन के ठीक बराबर होता है। उधारन, 24 cm मुझाई वा 6 cm आधार त्रिज्या वाला एक शंकू मॉडल बनाने वाली मिट्टी से बना है, एक बच्चा उसे गोले के आकार में परिवर्थित कर देता है, गोले की त्रिज्या ग्याद कीजिए. हल, हम जानते हैं कि शंकू का आएतन एक बटा तीन पाई आर का वर्ग होता है, आताहा ये एक बटे तीन गुणा पाई गुणा छे गुणा छे गुणा एककीस घन सेंटिमीटर के. यदि गोले की त्रिज्या आर है, तो उसका आएतन चार बटे तीन पाई आर ग्हन होगा, जोकि शंकू एवं गोले दोनों ही प्रकार के आकारों में मिट्टी का आएतन समान रहता है. हमारे पास चार बटा तीन गुणे पाई गुणा आर का घन बराबर एक बटे तीन गुणे पाई गुणे छे गुणे छे गुणे छे गुणे चौबिस है, जोकि आर का घन बराबर तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे चौबिस बराबर तीन का घन गुणे दू का घन है अता आर बराबर तीन गुणा दो बराबच है अता गोले की त्रिज्या छे सेंटिमेटर होगी शंकू का छिननक यदि एक लंब वृत्तिय शंकू उसके आधार के समांतर एक तल द्वारा काटा जाता है तो काटे जाने वाले तल एवं शंकू के आधार के मध्दि का भाग शंकू का छिननक कहलाता है शंकू के छिननक के सूत्र नीचे दिये गए है शंकू के छिननक का आयतन बराबर एक बटा तीन पाई एच आर एक का वर्ग जमा आर दो का वर्ग जमा आर एक आर दो शंकू के छिन्नक का वक्र प्रिस्टियक शित्रफल बराबर है पाई L गुणा R1 जमा R2 के जहां L बराबर है वर्ग मूल H वर्ग जमा R1 खटा R2 के वर्ग के. शंकू के छिन्नक का संपून प्रिस्टियक शित्रफल बराबर पाई L आर एक जमा R2 जमा पाई आर एक का वर्ग जमा R2 का वर्ग. अगले स्क्रीन में हम इन सूत्रों का प्रयोग करके शंकू के छिन्नक का आयतन एवं प्रिस्टियक शित्रफल ग्यात करेंगे. उदारण सामान ले जाने वाली एक बाल्टी लंब वृत्तिय शंकू के छिन्नक के आकार की है जैसा की चुत्र में दिखाया गया है बाल्टी का आयतन वा संपून प्रिस्टियक शित्रफल ग्यात कीजिए हल हम जानते हैं कि त्रियक उचाई L बराबर वर्ग मूल H का वर्ग जमा R का वर्ग अताहा हल करने पर हमें त्रियक उचाई 17 सेंटिमीटर प्राप्थ होगी साथी किनारे का प्रिस्टियक शित्रफल ये होगा मान लखने पर हमें किनारे का प्रिष्टिय क्षित्रफल 670 वर्ग सेंटिमीटर प्राप्थ होता है अताहा आधार का क्षित्रफल ये होगा ये 177 वा 89 के योग के परापर है अताहा संपून प्रिष्टिय क्षित्रफल ये होगा इससे हमें 926 वर्क सेंटिमीटर प्राप्त होता है अब हम जानते हैं कि शंकु के चिननक का आयतन ये होता है मान रखकर हल करने पर हमें 2114 घं सेंटिमीटर आयतन प्राप्त होता है क्या आप जानते हैं फ्रस्टम एक लेटिन शप्त है जसकार्थ है काटा हुआ टुकड़ा और इसका बहुवचन फ्रस्टा है साधरणता जब हम कहते हैं बेलन तो हमारा आशय वृत्तिय बेलन से होता है परन्तु अंडाकार बेलन भी होते हैं जैसे कि इस प्रकार इसके अतिरिक्त अपरिचित बेलन भी हो सकते हैं यदि अनुप्रस्ट काट वक्रिये है और एक सरे से दूसरे सरे तक एक समान है तब भी वह एक बेलन होगा सभी आकारों में आयतन के लिए गोले का प्रिष्टियक शित्रफल सबसे कम होता है या दूसरी तरह से कहें तो इसका स्थिर प्रिष्टियक शित्रफल के लिए आयतन सरवाधिक हो सकता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप मेह तोहराएं ठोसों के संयोजन से निर्मित ठोस का प्रिष्टियक शित्रफल ग्याद करने के लिए हम उसे छोटे छोटे ठोसों में विभाजित कर देते हैं और फिर प्रतेक ठोस का वक्र प्रिष्टियक शित्रफल ग्याद करते हैं और फिर उन सब वक्र प्रिष्टियक शित्रफलों को जोड़ कर संपून ठोस का प्रिष्टियक शित्रफल ग्याद कर लेते हैं ठोसों के संयोजन से निर्मित ठोस का आयतन ग्याद करने के लिए हम उसे छोटे-छोटे ठोसों में तोड़ लेते हैं और फिर प्रतिक ठोस का आयतन ग्याद करते हैं। फिर प्राप्त आयतनों का योग करके संपूर्ण ठोस का आयतन ग्याद कर लेते हैं। एक दिया गया लंब वृत्तिय शंकू यदि आधार के समांतर एक तल द्वारा काटा जाता है, तो काटे जाने वाले तल एवं शंकू के आधार के मध्य का भाग शंकू का छिन्नक कहलाता है। शंकू के छिन्नक से संबंधित सूत्र इस प्रकार हैं। एल बराबर शंक की त्रियकू जाई तथा आर एक वा आर दो शंक के दोनों आधारों यानि सिरों की त्रिज्जाए हैं।